तो आज पाकिस्तान सुनेगा हिंदुस्तान का गगन भेदी जैगोश जी हाँ आज पाकिस्तान देखेगा हिंद के जवानों का जोश आज पाकिस्तान टेंशन में आ जाएगा जब भारतिये जवानों के पल्टन को देखेगा आज 15 अगस्त है, हिंदुस्तान को आजाद हुए 76 साल बित गए सतातरवा आजादी का पर्व हम मना रहे हैं लिहाजा आटारी बॉर्डर पर अब से बस कुछी दिर के बाद ऐसा ट्रेलर नजर आएगा जिसे देखकर दुश्मनों के सीने की धड़कने बढ़ जाएंगी आखें लाल, रंगों में उबाल और जवानों का कमाल जजबा देखकर पाकिस्तान का कापना तैमान ले भारत माता की जैके गगन भेदी, जैगोश हर तरफ सुनाई पढ़ेंगे ग्राउंड से हमारे साथ जुड़ा है अभी शेक उपाध्याय और आयूशी नेगी जो अटारी बॉर्डर पर बीटरिंग रीट्रीट की पल पल की खबर तस्वीरों के साथ आपके सामने रखने बाले हैं तो मारत का कद कितना बढ़ा हिंद के दम पर कैसे इजाफा हुआ है और दुश्मन कैसे का अपने लगे बॉर्डर पार के हालात कैसे हैं हर खबर आपके सामने हम रख लेंगे शुरुआत कर लेते हैं सीध्य आपको लिए चलते हैं जोग कह रहे हैं कि हम सब भारत्य हैं और भारत्य होने पर हम लोगों को गर्व हैं आप देखें दूर दूर तक जहां तक आपकी नजर जाएगी वहां तक आपको लोगों का हुजूम उमार पड़ेगा हुजूम ही पदिखाई देगा और आप सोचिए कि इस हलने में इस आवाज में हम लोग को सुन पाना कितना मुश्किल हो पा रहा है सब के हाथों में जंडे हैं सब अपनी इस गर्मी में देखे दूर दूर से देश के कोने कोने से पहुँचे हुए हैं आठ स्वतनतरता का ये जश्न मनाने के लिए और आप देखें सबी के हाथों में जंडे हैं और ये देखकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है उन वालों को हम लोग बता नहीं पाएंगे शब्तों में कि कितना अच्छा हम लोगों को यहां पर महसूस हो रहा है ये चीज देखकर लोगों को देखकर लोगों के मन में जोच्छा है उसे देखकर कि किस उच्छा के साथ जोच्छ के साथ जो लोग हैं आज वो सेना का साथ दे रहे हैं इस खास घड़ी में यहां पर मौझूद हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे भी परस्तितिया आ जाए, कैसे भी स्तितिया आ जाए, डट कर हम लोग अपने देश के साथ खड़े हैं बिल्कुल और देखिए, ये जो तस्वीर आपको आयुशी दिखा रही थी, यही तस्वीर यहां की सच्चाई है और मुझे यहां खुमार बारबंकी भी याद आते हैं, कि एक पल में एक सदी का मज़ा हमसे पूछिए, दो दिन की जिन्दगी का मज़ा हमसे पूछिए, एक पल में ये एक सदी का किस्सा है और एक सदी में इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि यहाँ पर एक सदीयों का इतिहास चस्पा है देखिए यहाँ से जब हम इधर देखेंगे सामनी के और जो आपको गिड़ दिखाई पड़ रहा है उधर पाकिस्तान है इधर हिंदुस्तान है और ये जो सरहत की आपको दिवार दिखाई पड़ रही है इस सरहत की दिवार पर भारती वीरों के शोर्य का घेरा है इस सरहत की दिवार पर एक अदम में जीविशा जो कभी भी हार नहीं मानती है जो अपने पौरुशे देश का स्रिंगार करती है ये उसका यहाँ पर बोल बाला है और मैं आपको जब ये तस्वीरे दिखाऊंगा और मैं बार बार कहरा हूँ कि शब्द यहाँ पर बाउने हैं यहाँ तस्वीरे हैं उन्होंने हिमाले का रूप ले लिया है दिखिए इन तस्वीरों को और ये जो आपको उपर के ब्लॉक में बैठे वे लेक दिख रहे हैं जहां पर लिखा है भारत इंडिया भारत जिसके बारे में पाश लिख गया है कि भारत मेरे सम्मान का सबसे महान शब्द जहां पर ये शब्द आता है वहां पर बाकी दूसरे सारे शब्द अर्तिहीन हो जाते है और ये जो आप करतल धुन देख रहे हैं ये बता रही है कि दूसरे सारे शब्द यहां पर अर्तिहीन हो गए है यहां पर एक ही शब्द है भारत यहाँ पर मिलने के बाद एक जो संगम है ये भारती तहजीब का संगम है भारती संस्किर्ट का संगम है भारती जीजीविशा का संगम है भारती चाशक्ति का संगम है ये भारती उमीदों का संगम है ये भारती संभावनाओं का संगम है ये भारत के भीतर की जो जाजल मान प तिवा का संक्व हैं , हमारे साथ में हमारे जो वहमान जुड़ेवे हैं उनEr Rings इस्पास में जाओंगा को ये जो तस्वीरे मैं आझा में आशेक देख रहे है उन्होंने जिया है इसको और जिन्वन ने जिया है दुशन कमार लख गहे हैं कि मैं जिसे ओड़ता बिछाता जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीदा जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और यह हैं इनकी बहु पूरे दिन आफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे